हेलो दोस्तों, सभी को नमस्कार। मेरा नाम है पंकज और स्वागत है एक बार फिर से आपका घर में चैनल में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि ट्राइकोडर्मा का आप यूज कैसे करेंगे, क्या फ़ायदे होते हैं, चाहे ट्राईकोडर्मा viride हो या फिर Trichoderma Harziyanum हो, दोनों को यूज करने का तरीका बताएंगे, क्या क्या उससे फ़ायदे होते हैं ये आपको बताएंगे। बहुत ही अच्छी जानकारी मिलेगी, प्रैक्टिकल करके पूरा दिखाने वाले हैं आपको। तो चलिए आपको ले चल रहे हैं अपने खेत के पास, जहां हमारे पास वर्मी कंपोस्ट की जो यूनिट है वो लगी हुई है, तो वहां चल के आपको पूरा डिटेल में बताते हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, जानकारी बहुत अच्छी मिलेगी। और जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल पर पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आपको दिखाते हैं पूरा जानकारी।
तो किसान भाइयों, सबसे पहले हम सबसे पावरफुल तरीका आपको बताते हैं ट्राइकोडर्मा उपयोग करने का, जिसका आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा। ये देखिए, हमारे यहाँ गांव में यहाँ पर वर्मी कंपोस्ट की बेड लगी हुई है। वर्मी कंपोस्ट बड़ी मात्रा में यहाँ पर उत्पादन किया जाता है और आपको दिखाते हैं, ये अगर इसको इस तरीके से हटाएंगे तो ये देखिए बहुत सारे जो केचुए होते हैं वो नीचे निकलते हैं। तो हमको क्या करना है, जो वर्मी कंपोस्ट अगर कहीं से मिल जाए आपको बहुत ही अच्छी क्वालिटी की, तो आप डायरेक्ट वर्मी कंपोस्ट में इसका जो ट्राइकोडर्मा पाउडर है इसको आप मिलाकर इसको रखें। अभी तरीका आपको बताएंगे। और ये जो वर्मी कंपोस्ट में अगर रखते हैं आप तो आपको डबल बेनिफिट मिलता है, क्योंकि वर्मी कंपोस्ट में वैसे भी न्यूट्रिशन वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है और जो गोबर की खाद होती है उसमें थोड़ा न्यूट्रिशन वैल्यू तो बहुत ही कम होती है, क्योंकि वो सारे पानी के साथ बह जाते हैं खुले में। इसलिए आप अगर आपके पास नहीं अवेलेबल है तो ही आप जो गोबर की खाद होती है उसका उपयोग करें, अन्यथा आप वर्मी कंपोस्ट में मिलाएं तो बहुत ही अच्छा आपको प्रॉफिट मिलेगा। अब आपको चलिए बताते हैं कि कैसे आपको इस्तेमाल करना है ट्राइकोडर्मा, चाहे विरिडी हो या Trichoderma Harziyanum हो, दोनों का तरीका सेम है। यहाँ पर आपको जो हम बताने जा रहे हैं, और बाकी जो बीज उपचार होता है वो आपको दूसरे तरीके से करना होता है, वो भी हम बताएंगे आपको। तो यहाँ पर देखिए, ये वर्मी कंपोस्ट जो है जिसमें अच्छी नमी हो वो निकाल लीजिए आप कम से कम 20 से 25 किलोग्राम। अगर केचुआ भी उसमें आ जाते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि केचुआ ये मरते नहीं है, कोई केमिकल ये नहीं होता है और ये केवल जैविक फंगिसाइड है। तो देखिए यहाँ पर क्या करना है, जो आपके पास जो भी आपको ट्राइकोडर्मा आपके आसपास मिलता हो आप वो ले लीजिए, बस उसकी आप वैरायटी चेक कर लीजिएगा। और यहाँ पर क्या करना है, आपको 25 से 30 किलोग्राम वर्मी कंपोस्ट आप निकाल लीजिए जिसमें नमी बहुत ही अच्छी मात्रा में हो, और नहीं अगर नमी है तो आप उसमें पानी छिड़क कर अच्छे से नमी बना लें। उसके बाद एक बार में आधा किलो आप इसको डालें। ये हम आपको पूरा एक किलो एक किलोग्राम जो ट्राइकोडर्मा पाउडर होता है उसका उपयोग करने का तरीका बता रहे हैं। और अगर आपके पास कम मात्रा में है तो आप उस हिसाब से कम कर सकते हैं, यानी अगर आपके पास 250 ग्राम ट्राइकोडर्मा है तो आप 5 से 7 किलो वर्मी कंपोस्ट में इसको मिलाएं। अब मिलाना कैसे है, देखिए इस तरीके से आपके सामने मिलवा रहे हैं। और यहाँ पर देखिए एक बार में आधा पैकेट हमने डाला है और आधे पैकेट को डालकर अच्छे से एक बार इस तरह से मिला लेंगे।
मिलाने के बाद जब ये पूरा मिल जाएगा उसके बाद दोबारा हम फिर से यही तरीका अपनाएंगे, जो हमारे पास बचा हुआ है उसको हम अच्छे से मिला लेंगे। तो चलिए अब आपको हम बता देते हैं तब तक इसके फ़ायदे कि क्या-क्या इससे फ़ायदे हो सकते हैं। दोस्तों Trichoderma Harziyanum हो या trichoderma viride हो, दोनों के बहुत गजब के फ़ायदे मिलते हैं सारी फसलों में। आप किसी भी फसल में इस्तेमाल करें, जितने भी फंगस वाले रोग होते हैं बहुत ही आसानी से उसका आप निदान कर सकते हैं और बहुत ही कम खर्चे में, सबसे कम खर्चा होता है। दोस्तों trichoderma viride हो या फिर Trichoderma Harziyanum हो, दोनों का उपयोग आप बीज उपचार में कर सकते हैं, कंद उपचार में कर सकते हैं। और पत्तियों पर जो है छिड़काव के लिए केवल trichoderma viride ज़्यादा सही रहता है। Trichoderma Harziyanum जो होता है उसका आप पत्तियों पर स्प्रे डायरेक्ट ना करें, उससे ज़्यादा कोई फ़ायदा नहीं मिलता है। लेकिन दोनों को अगर आप गोबर की खाद में मिलाकर उपयोग करते हैं, किसी को भी आपके पास जो भी अवेलेबल है, तो बहुत ही अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा। और इनका दोनों का उपयोग जो है किस लिए किया जाता है, रूट राट हो, कॉलर राट हो, लूज स्मट लगता हो या करनाल बंट हो, और जितने भी सड़न वाले रोग होते हैं जो फसलों में ज़्यादा प्रभावित करते हैं, फसलों को नुकसान पहुंचाते हैं, उनको आप कंट्रोल कर सकते हैं। शुरू में मान लीजिए एक टीका तरीके से हो जाता है कि अगर आप शुरुआत में इसको डाल देंगे या उपचार कर देंगे तो बिल्कुल आप निश्चिंत हो जाइए, आपका जो खेत में रोग आते हैं फंगस वाले, उनसे आपको छुटकारा मिल सकता है। और दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि इससे उठा रोग जो लगता है, जड़ व तला तना जो सड़न लगता है, जो आप नर्सरी उगाते हैं नर्सरी मरने लगती है, तो उन सबको ये कंट्रोल कर लेता है। फल सब्जियों किसी में भी आप इस्तेमाल कीजिए, चाहे आपके गेहूं की फसल हो, चाहे धान की फसल हो, जितने भी राइजोक्टोनिया और फ्यूजेरियम, पिथियम, इनसे जो जो भी बीमारियां लगती हैं वो सभी कंट्रोल हो जाती हैं। तो इस तरीके से आप इस्तेमाल कीजिएगा। हाँ, जो बीज उपचार होता है उसमें थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है। जैसे जो trichoderma viride होता है उसका आप अगर उससे कर रहे हैं बीज उपचार तो आपको 10 ग्राम प्रति किलो बीज के हिसाब से दर से करना होता है। और जो आपका Trichoderma Harziyanum होता है वो आपको 4 ग्राम प्रति किलो बीज की दर से आपको उपचारित करना होता है। उपचारित कैसे करना है, जैसे यहाँ पर हम वर्मी कंपोस्ट में मिला रहे हैं वैसे ही आपको जो बीज है उसको आप किसी पर किसी चीज़ पे पॉलीथीन पे फैला लीजिए और उसके ऊपर से हल्का हल्का पानी का स्प्रे कीजिए और उसमें ये पाउडर डाल के अच्छे से कोटिंग कर दीजिए बीज की। और तब आप आधे घंटे एक घंटे सुखाने के बाद में बीज को बुआई कर दें तो आपके खेत में जो फंगस वाले रोग होते हैं वो बहुत ही जल्दी कंट्रोल हो जाते हैं। और ये देखिए उस, इसको मिला लिया गया है। अब अच्छे से अच्छे से मिलाने के बाद में किसी चीज़ से इसको ढक देना है। अगर टाट का जूट का जो बोरा होता है उससे ढकना चाहें तो उससे ढक दीजिए। अगर नमी कम है तो ऊपर से हल्का सा आप पानी का मॉइस्चर इसमें दे दीजिए, हल्का पानी छिड़क दीजिए। और इसको हर दूसरे तीसरे दिन आपको पलटाई करनी है, इस तरीके से मिक्स कर देना है और चार पाँच दिन के बाद आपको अच्छे से इस्तेमाल कर लेना है। लेकिन ध्यान रखें कि इसमें धूप ज़्यादा नहीं लगनी चाहिए, ढककर ही रखें और नमी बनाकर रखें। दोस्तों कम से कम पाँच दिन के बाद आपको इस्तेमाल करना है। और इस्तेमाल अगर आप कोई पौधा लगा रहे हैं तो ये देखिए वही वाली जो वर्मी कंपोस्ट में मिलाया था उसका लगभग इतना हम डाल देंगे एक पौधे में नीचे, और उसके बाद वर्मी कंपोस्ट और इसमें मिलाएंगे और जितना भी इसमें आपको डालना है वो डाल दीजिए। लेकिन ध्यान रखें कि कोई भी केमिकल जो फंगिसाइड केमिकल होता है उसके साथ आपको नहीं इस्तेमाल करना है, आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा। और जड़ उपचार करना है तो जड़ों को आप इसमें आधे एक घंटे डुबा के रखिए घोल बनाकर, तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हम मिलते हैं ऐसी नई वीडियो में।